Rahul Gandhi की Bharat Jodo Yatra आज 102वें दिन में प्रवेश कर गई, जिसकी चर्चा लगातार सुर्खियां बटोर रही है। लेकिन यात्रा से इतर आज Rahul Gandhi की कुछ दूसरी तस्वीरों ने लोगों का ध्यान खींचा है। Rahul Gandhi की ये तस्वीरें सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही हैं। आइए आप भी देखिए ये तस्वीरें। अर्जेंटीना ने FIFA World Cup 2022 का खिताब अपने नाम कर लिया है। बेहद रोमांचक फाइनल में पेनल्टी शूटआउट के जरिए उसने फ्रांस को शिकस्त दी। अर्जेंटीना की इस जीत पर दुनिया भर में मेसी के फैंस जोश में हैं। पीएम मोदी ने अर्जेंटीना को विश्व कप जीतने पर बधाई दी और कहा कि फाइनल को सबसे रोमांचक फुटबॉल मैचों में से एक के रूप में याद किया जाएगा। आपको बता दें कि अर्जेंटीना ने फाइनल में पेनल्टी शूटआउट में फ्रांस को 4-2 से हराकर विश्व कप जीता। इस मुकाबले को लेकर Rahul Gandhi भी काफी उत्साहित थे। उनके मैच देखते हुए कई तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं। अपनी Bharat Jodo Yatra के दौरान Rahul कई बार बच्चों के साथ फुटबॉल खेलते दिखे हैं। इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि Rahul को फुटबॉल काफी पसंद है। फुटबॉल वर्ल्ड कप का फाइनल मैच कल खेला गया था। इस दौरान फाइनल मैच में अर्जेंटीना और फ्रांस की टीमें भिड़ी। दुनिया भर की लोगों की निगाह इस मैच पर थी। भारत में भी लोग FIFA World Cup का आनंद ले रहे थे। Rahul Gandhi ने ये मैच राजस्थान के दौसा में देखा। Rahul Gandhi की Bharat Jodo Yatra राजस्थान में है। आज यात्रा का 102वां दिन है, जबकि राजस्थान में यात्रा का 15वां दिन है। आज सुबह 6 बजे Rahul Gandhi ने बांदीकुई से यात्रा की शुरुआत की थी। आज Rahul की यात्रा अलवर पहुंचेगी। अलवर में आज शाम को Rahul Gandhi और कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे एक बड़ी जनसभा को संबोधित करने वाले हैं। Rahul Gandhi की Bharat Jodo Yatra राजस्थान में अपने अंतिम पड़ाव पर है। आज अलवर में बड़ी जनसभा के साथ ही राजस्थान में यात्रा का सफर पूरा हो जाएगा। इसके बाद ये यात्रा हरियाणा में प्रवेश कर जाएगी। db live ki report.